श्रोताओं, ये वस्त्रहरण लीला का वर्णन आता है। जब भगवान ने गोपियों के वस्त्र हरण करके साधना कैसे की जाए उस विषय में वर्णन आता है। सुखदेव जी महाराज बोले, हेमंत ऋतु में पहले जो अगहन, उसमें सोलह सहस्र गोप कुमारी कन्याएँ मूंग भात का भोजन करके कात्यायनी देवी का व्रत करना आरंभ किया और व्रत करके सूर्योदय के समय यमुना जल में स्नान कर तट पर बैठे बालू की कल्याणी देवी की प्रतिमा बनाकर चंदन, सुगंध, फूल, फल, दीप, नैवेद्य, अक्षत और अन्य सामग्री देवी की पूजा करते थे। कात्यायनी देवी, हे महामाए, हे महायोगिनी, हे अधीश्वरी, देवी नंदराय गोप के सुत को हमारा पति बना, हम वारंवार तुमको नमस्कार करती है। वह सब गोप कुमारी का इस मंत्र का जप करके पूजा किया करती थी। इस प्रकार उनको पूजन करते करते एक महीना व्यतीत हो गया और मनमोहन में उनका मन दिन रात लगा रहा। नित्य प्रति प्रातःकाल उठकर यही मांगती थी कि हमको नंद कुमार श्याम सुंदर मिले। इस प्रकार नाम ले पुकार परस्पर हाथ पकड़कर उच्च स्वर में अपने प्राण प्यारे यशोदानंदन का नाम लेती और गुणानुवाद करती। यमुना जी पर स्नान करने को जाया करती। पहले की नाई एक दिन यमुना के किनारे अपने वस्त्र उतार कर सबने धर लिए और श्री कृष्ण चंद्र के गुणगान कर यमुना जल में विहार करने लगी। तब योगेश्वर के ईश्वर भगवान लीला चंद्र अपने मनोरथ जानकर अपनी मंडली के सखाओं के संग लेकर उनकी मनोकामना सिद्ध करने के लिए यमुना के किनारे पर पहुंचे और उनकी उन कन्याओं के वस्त्र लेकर झटपट कदम्ब पर चढ़ गए और बालों को समेत आठ ठट्टे मार मार कर हंसने लगे। अनेक प्रकार की मस्करी बातें करने लगे। अब अब लाओ को हमारे समीप आओ और अपने वस्त्र ले जाओ। इस समय ठटोली सी नहीं कहता, सत्य कहता हूँ। तुम व्रत करने से बहुत दुर्बल हो गए और इस बात को मेरे सखा सब प्रकार से जानते हैं। मुझे कुछ दुर्भाव और आग्रह नहीं है। तुम एक एक मेरे सन्मुख आती जाओ और अब अपने वस्त्र लेती जाओ, चाहे सब मिलकर एक बार ले जाओ। और जब तक तुम ऐसा नहीं करोगे, मुझे अपने बाबा नंद की सौगंध है, तुम्हारे वस्त्र कभी नहीं दूंगा। मनमोहन प्यारे की मीठी मीठी बातें सुनकर गोपियां प्रेम में मग्न हो गई और लज्जित हो परस्पर देखकर हंसने लगी कि बिना वस्त्र नंगी किस प्रकार जल से बाहर निकले। ये सोच विचार कर कंठ तक शीतल जल में जाड़ी की मारी खड़ी खड़ी कांप रही थी।
मन हरन प्यारे श्री कृष्ण चंद्र, ऐसी अनित मत करो। तुम नंदराय के पुत्र ब्रज में प्रशंसा करने योग्य हो। तुमको हमारी इतनी दया नहीं आती कि जेल में खड़ी खड़ी ठिठर रही। अब कृपा करके हमारे वस्त्र दीजिए। हे श्याम सुंदर प्यारे, हम तुम्हारी दासी है, जो तुम कहोगे वही करेंगे, परंतु हमारी लाज के ग्राहक मत बनो। जब लाज ही जाती रही तो शेष क्या रहा? हम आपके सामने निर्लज्ज होना नहीं चाहते। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है, वस्त्र हमारे दे दो, नहीं तो हम नंदराया से अथवा राजा कंस से जाकर कहेंगे। गोपियों की रस भरी बातें सुनकर भगवान कृष्ण बोले कि तुम मेरी दासी हो और मेरा कहना तुमको अंगीकार है तो मंद मुस्कान वाली तुम्हारा ये आकर अपने अपने वस्त्र ले जाओ। जब कुछ उपाय न चला तब हार कर शरदी से कांपते हुए संकोच करते हुए संपूर्ण गोपियाँ अपने वस्त्र को लेने के लिए उस नारायण के चरणों में आकर वस्त्र ले ली। सारी आते आते परात पर परमात्मा ने उनसे कहा कि आप लोगों ने वरुण देवता का अपराध हुआ है, पाप को दूर करने के लिए हाथ जोड़ माथे से लगाकर पृथ्वी प्रणाम करके अपने अपने वस्त्र पहन लो। ब्रज बालाओं ने भगवान श्री कृष्ण की बातें सुन वस्त्र त्यागने से निर्वस्त्र होकर व्रत खंड करने वाला मानकर उनके पूर्ण करने के लिए व्रत और सबके कर्मों का फलदाता श्री कृष्ण भगवान को नमस्कार किया, क्योंकि वही सर्व पापों को दूर करने वाले हैं। देवकी नंदन भगवान श्री कृष्ण ने अधीनता करने वाली गोपियों को देखकर उनके वस्त्र दे दिए, उनके संग बहुत छल किया, लाज उनकी छुड़ाई, हंसी उनकी भी खिलौने की नाई उन खिलाया, वस्त्र उनके चुरा लिए, तो भी उन गोपियों को कृष्ण को दोष नहीं दिया, क्योंकि उनको अपना प्राणनाथ समझकर उनके संग परमानंद मान रही थी। अब अपने वस्त्र पहनकर प्यारे के संग ऐसी वशीभूत हो गई, उनके चित्त हर गए और कृष्ण को और खड़ी खड़ी देखती ही देखती विकल हो गई। अतः उन लोगों को वहां से चलने का सामर्थ्य न रहा। श्री कृष्ण चंद्र सर्वंतर्यामी भगवान दामोदर उन अबलाओं का व्रत का संकल्प जान लिया और गोपिका गोपिकाओं ने मेरे चरण स्पर्श के चाहने से व्रत किया। तब श्री कृष्ण बोले कि सुशीलाओं, जिसमें तुमने मेरा व्रत किया उस मनोरथ को लाज से तुम नहीं कही थी, परंतु मैंने तुम्हारे मनोरथ को जान लिया और मैंने तुम्हारा मनोरथ अनुमोदन किया, इसलिए तुम्हारा मनोरथ सत्य होगा। हे मनोरंजन, अपने अपने घर जाओ। मुझसे मन लगाने वालों की कामना विषय भोग के लिए नहीं होती। जैसे भुना हुआ वस अन्न दूसरी बार उपजने योग्य नहीं होता। हे पूर्ण व्रत करने वालों, तुम्हारा मनोरथ पूर्ण होगा। हे पतिव्रताओं, जिस प्रयोजन के लिए तुमने व्रत किया और कात्यायनी देवी की आराधना की, वो मैंने जान लिया। अब जब शरद ऋतु की रात्रि आएगी तब तुम सब मेरे संग विहार करेगी। तुम सब इस समय आप अपने घर को जाओ।
इतनी कथा कहे श्री सुखदेव जी बोले कि जिन गोपियों की मनोकामना पूर्ण हो गई, वह सभी गोपी भगवान की आज्ञा मान उनके चरण कमल का ध्यान करती हुई अत्यंत प्रसन्न होकर अब अपने घर की ओर चली गई। उसी दिन आटो पर यानी मनाती थी कि वनमाली के संग परम सुख देने वाले शरद ऋतु कब आएगा। तब देव के नंदन श्री कृष्ण भी ग्वाल बालों के संग ले आए। बलदेव जी सहित वृंदावन भी आगे बढ़ गए। तभी उस परात पर परमात्मा बड़ी तीक्ष्ण ग्रीष्म की धूप से अपनी छाया से छाया करने वाले सघन वृक्षों की देखकर श्री कृष्णचंद्र ने अपने मित्र से कहा, हे श्रोक कृष्ण, हे अंशो, हे श्रीमान, हे अर्जुन, हे विशाल, हे ऋषभ, हे तेज, हे श्विन, हे देवप्रस्थ, हे वरुत्थप, इन बड़ी भागी वृक्षों को देखो तो ये कैसे भाग्यशाली है। सदा परोपकार लिए एकांत में वास करते, पवन, वर्षा, शीत, धाम आप सहते हैं और हमको इनसे बचाते हैं। और इन वृक्षों का जन्म धन्य है, जिनके हम सब लोग सुख पाते और इनमें प्राणियों की जीविका है। ऐसी किसी मनुष्यों के पाप पास से याचक विमुख नहीं जाता, ऐसे इन वृक्षों के समीप आकर प्राणी विमुख नहीं जाता। इस संसार में पत्र, फल, पुष्प, छाया, जड़, वलकल, लकड़ी, सुगंध, गोंद, भस्म, कोयल, कोपल आदि के सब प्राणियों की इच्छा पूर्ण करते। इस संसार में इन्हीं देहधारियों का जन्म सफल है, जो प्राण, धन, बुद्धि और वाणी से पराये का भला करते हैं। इस प्रकार हरे हरे पात, गुच्छे, फल, कोपलों से समूह से जिनकी शाखा झुक रही है, उन वृक्षों के बीच में श्री कृष्ण चंद्र यमुना की ओर गए। हे राजन, उस यमुना के तीर ग्वाल बालों ने निर्मल जल मंगल कर गायों को पिलाया और आप भी पिया। हे महाराज, उस समय यमुना महारानी के किनारे पर गायों को चराते चराते जब ग्वाल बालाओं को शुदा लग गई, तब घनश्याम बलराम जी के पास आकर ये बात कहने लगे। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे दशम स्कंदे पूर्वार्ध भाषा टीकायां कात्यायनी व्रत निरूपणम नामम द्वाविंशोऽध्यायः। अब ये तेईसवा अध्याय है। अब सारे गोपाल भगवान से कहने लगे और सुखदेव जी महाराज ने कहा कि राजा से कहने लगे, भूख सताती है। देवकी नंदन भगवान के अपनी भक्तिमती ब्राह्मणों की स्त्रियों के ऊपर प्रसन्न होकर ये कहा, हे सखाओ, वेद के पढ़ने वाले मथुरा वासी ब्राह्मण स्वर्ग की इच्छा करके अंगिरस नाम यज्ञ कर रहे हैं। देवता का पूजन जहाँ हो रहा है वहाँ जाओ। हे गोप, ये उस यज्ञ में जाकर भोजन मांग लाओ। यदि तुमको भोजन मांगते लज्जा लगती है तो तुम मेरा और मेरे भाई बलराम का नाम लेना। उनके भेजे हुए हम हमारे तुम्हारे पास भोजन मांगने आए। इस प्रकार श्री कृष्ण भगवान की आज्ञा मानकर ग्वाल बाल वहाँ जाकर भोजन मांगने लगे। ब्राह्मणों को हाथ जोड़ पृथ्वी में पड़कर दंडवत कर रहा है। हे ब्राह्मणों, हमारी बात सुनो। कृष्ण महाराज जी के कृपा से सदा आपके यहाँ ऐसा ही मंगल होता रहे। हम कृष्ण के आज्ञाकारी और जाति के गोप अही रहे। कृष्ण की आज्ञानुसार बलदेव जी के भेजे हुए आपके पास आए हैं। आप उनको जानते ही होंगे। श्री कृष्ण और बलराम दोनों भाई गाय चराने को आपके निकट ही आए हैं। इस समय उनको भोजन की इच्छा है और अधिक भूखे हैं, इसलिए आपसे भोजन की चाहना करते। हे ब्राह्मणों, धर्म के जानने वाले उत्तम, यदि आपको श्रद्धा हो तो मांगने वाले कृष्ण बलराम को भोजन दे दीजिए। हे ब्राह्मण श्रेष्ठो, तुम चुप क्यों हो रहे हो? जो तुम कहो वह हम यज्ञ करने वाले दीक्षित है, उनको हमारा भोजन करना नहीं चाहिए। तो ये वहाँ विचार है कि दीक्षा के आरंभ से लेकर पशु के हिंसन हिंसन से पहले सौत्रामन्य यज्ञ और दीक्षा वालों के अन्न खाने से कुछ दोष लगता, तो पशु का हिंसन तुम्हारे यहाँ हो चुका है। सौत्रामन्य यज्ञ आपके ही है, वह आपके अन्न भोजन में हमको किसी प्रकार का दोष नहीं है। इस प्रकार गोपों ने उनको शास्त्रानुसार समझाया भी, परंतु वे भी ब्राह्मण भगवान श्री कृष्ण चंद्र की बातों को सुनी अनसुनी कर गए, क्योंकि ब्राह्मण तो शूद्र फल वाले स्वर्ग को जाने की इच्छा कर रहे थे। वो कृशकारी कर्म में अपनी मूर्खता से लग रहे थे और अपने आप को बड़ा ज्ञानी और महात्मा जानते थे। देश काल अलग अलग चरु पुरोड़ाशादिक सामग्री मंत्र तंत्र और अपने आप को बड़ा ज्ञानी और महात्मा जानते। देश काल अलग अलग पर पुरोड़ाशादिक सामग्री मंत्र तंत्र ऋतिक अग्नि देवता यजमान यज्ञ धर्मफल ये सब कृष्णमय है। इंद्रियों से परे साक्षात पर ब्रह्म कृष्ण चंद्र को उस कुत्सित बुद्धि वाले मूर्ख देह अभिमानी देह को आत्मा मानने वाले ब्राह्मणों ने अज्ञानवश वो उनके कुछ भी नहीं पहचाना, अतः उन मनुष्य ही जानकर अवज्ञा की। सुखदेव जी महाराज बोले, हे परंतप, उन ब्राह्मणों ने चुप साध ली, न तो उनके मुख में हाँ ना ही ना। गोप निराश होकर लौट आए। श्री कृष्ण बलराम ने उनके पास जाकर कहा कि भले ब्राह्मणों के पास भेजा, उन्होंने कुछ नहीं दिया। देखो हमारा अपमान भी हुआ है और भोजन भी नहीं मिला। अब क्या उपाय करें, भूख के मारे तो प्राण निकल जा रहे। जगदीश और कृष्ण भगवान उस बात को सुनकर हंसे और फिर गोपों से कहा कि कार्य वालों को निराश होना नहीं चाहिए। मांगने वालों का मान कहा, क्योंकि उनका मान तो सदैव ही भंग रहता है। लौकिक कृति दिखने वालों के लिए श्री कृष्ण चंद्र ने गोपों को कहा कि अब तुम फिर जाओ और उन ब्राह्मणों के स्त्रियों से कहो कि कृष्ण बलदेव दोनों भाई गाय चराते चराते यहाँ आ गए और भूखे हैं, तुमको मुंह मांगा भोजन देकर तुम्हारा मनोरथ पूर्ण करेगी, क्योंकि वो शरीर से तो घर में वास कर, करती है, परंतु उनका मन मुझ में ही लगा रहता है। इसी से मुझसे उनका बड़ा प्यार है। कृष्ण की बात सुनकर ग्वाल बाल फिर गए। देखा तो पत्नी शाला में सब ब्राह्मणी श्रृंगार किए बैठी थी। उनके पास जाकर गोपू ने नमस्कार कर अधीनता के साथ वचन कहा, हे ब्राह्मणी, भार्याओं को तुमको नमस्कार है, तुम हमारी एक बात सुनो। कृष्णचंद्र आपके समीप ही आ गए हैं, उनको तुम्हारे पास भेजा है। ग्वाल बाल और बलदेव को संग लेकर गाय चराते चराते इतनी दूर चले आए और इस समय वो भूखे हैं और उनके मित्र हम भी भूखे हैं, सब कुछ भोजन चाहते, तुम कृपा करके हमको दो। नित्य कृष्णचंद्र के दर्शन की चाहने वाली और कृष्णचंद्र की कथा में तन मन धन लगाने वाली ब्राह्मणों की स्त्रियां ब्रजभूषण का आना सुनकर अत्यंत हर्षवत हुई और उनका मन तो पहले कृष्णचंद्र में चरणारविंद में लग रहा था। बड़े थाल में सुंदर सुगंधयुक्त तो चार प्रकार का भोजन, भक्ष्य, भोज्य, लेह, चोष्य, सभी दाल भात इत्यादि भोजन, कड़ी क्षीर इत्यादि लिया, ऊख आम नींबू इत्यादि चोष्य, चने चबेना रोटी पूरी भक्ष्य। ब्राह्मणों की स्त्रियां अपने मनमोहन प्यारे के लिए भोजन ले लेकर ऐसी धाई जैसे नदियां समुद्र में जाती हो। उनके पति भाई बंधु पुत्रों ने बहुत रोका परंतु रुकी नहीं, क्योंकि उनके मन में तो कृष्णचंद्र के चरणारविंद में बसने का लग रहे थे। तब उन ब्राह्मणों की स्त्रियों ने उस अशोक वृक्ष के नौ पल्लों के शोभायमान यमुना के निकट उपवन में ग्वाल बालों के संग लिए भाई बलराम समेत मनमोहन प्यारे को फिरते देखा। श्याम रूप पित वसन धारण किए, वनमाला पहने, मोर पुच्छ का मुकुट सिर पर धरे, खरी याग रूप के छाप लगाए हुए, धातु मूंगा पहने, नटवर वेश बनाए, सखा के कंठ में भुजा डाले हुए, हाथ में कमल के फूलों को घुमाते, कानों में कमल के फूल लटकाए, कपोलों पर अकले छिटकाए, मंद मंद मुस्काए श्री कृष्ण चंद्र को देखा। हे राजन, जैसे जैसे गन गुण कृष्ण प्यारे के अपने कानों से सुनकर देवकी की अत्यंत अभिलाषा थी, वैसे प्रत्यक्ष जाकर अपने नेत्रों से देख और अपने आप को परम बड़भागिनी समझकर ब्रजबाला के अनुरूप स्वरूप को नेत्रों को द्वारा हृदय में ले जाकर बहुत देर तक आलिंगन किया और मनोहर प्यारे का वही रहने का स्थान दे सर्वत्र ताप को त्याग दिया। जैसे अहंकार वृत्तियाँ सुषुप्ति अवस्था को साक्षी है और उनको आलिंगन करके और उन्हें ही लीन होकर सब तापों को त्याग देते, पुत्रादि ग्रहादिक सब आशा छोड़कर मेरा दर्शन करने के लिए आई है। उन ब्रह्म पत्नियों को देखकर सबकी बुद्धि की परीक्षा करने वाले श्री कृष्ण चंद्र मुस्कुरा कर बोले कि हे बड़ भागिनियों, तुमने बहुत अच्छा किया जो आप आई हो। आओ हमारे समीप बैठो। इस समय हम तुम्हारी क्या सुश्रेवा करें, हमारे लिए क्या आज्ञा है? हमारा दर्शन करने के लिए आई हो, तुमको योग्य है। तुम हमको भूखा समझकर इस महानिर्जन वन में भोजन लेकर आए हो, इसमें अधिक और कुछ नहीं है। इसके बदले हम तुम्हें क्या दे? जो इस समय हमारा घर निकट होता तो कुछ पान फूल तुम्हारे आगे धरते, और हमारा वृंदावन भी यहाँ से बहुत दूर है। हमने आपकी कुछ भी सेवा न बन पड़ी, इस बात का बड़ा पछतावा है, और हमारा मुख नहीं जो आपके प्रेम और परिश्रम की प्रशंसा कर सके। इस समय हम सब प्रकार से लाचार हैं। अपने स्वार्थ को देने वाली ज्ञानी पुरुष आत्मरूप प्रिया जो मैं हूँ, वो मुझमें फल की अनिच्छा करके निरंतर यथार्थ साक्षात भक्ति करते हैं। परंतु आत्मा सबके अधिक प्रिय है। विचार लो, प्राण, बुद्धि, मन, तनु, स्त्री, पुत्र आदि सब वस्तु जिस आत्मा के संबंध से प्रिय लगते हैं, फिर भला उस आत्मा से बढ़कर और कौन सी वस्तु प्रिय है? इसलिए सुशीलाओ, अब तुम अपनी यज्ञशाला में जाओ और कृतार्थ हो गई। पति तुम्हारे ग्रस्त है, जब तक तुम न जाओगे तब तक यज्ञ पूर्ण न होगा, क्योंकि बिना स्त्री के यज्ञ पूरा नहीं होता। इसलिए लोग यज्ञ को तुम्हारे साथ ही पूरा करेंगे। हे नाथ, आपको अपने कोमल मुखारविंद से ऐसे कठोर वचन नहीं करने चाहिए, क्योंकि आपने ही गीता में कहा, न मे भक्त्या प्रशंति, अर्थात मेरे भक्तों का नाश नहीं होता, न सा पुनरावर्तते, अर्थात मुझे प्राप्त होकर फिर लौट नहीं सकता है। आपकी ही आज्ञा है, फिर प्रतिज्ञा को सब सत्य क्यों नहीं कहते? इधर उधर क्यों देख रहे हो? तुमने अपने चरणों से जो तुलसी की माला ठुकरा दी है, उसको बड़े आदर सत्कार से सिर पर चढ़ाने के लिए, अर्थात आपके चरणारविंद की सेवा करके आपकी शरण आई है। अब सब बंधुजनों को त्याग कर आपके चरण की शरण है। हे दिन दयालु, हम नहीं चाहते कि आपके ही चरणारविंद से हमारे देह पड़े रहे। स्वर्गाधिक का सुख भोग हम नहीं चाहते। हमको तो अपना दास भाव ही अच्छा है। द्विज पत्नियों का प्रेम प्रीति भरी मधुर वाणी सुनकर मनहरन प्यारे स्नेहयुक्त मनोहर वचन बोले कि तुम निसंदेह अपने घर जाओ। तुम्हारे पति, पिता, तात, माता, भ्राता, पुत्र तुम्हारी सब निंदा करेंगे और संसार में कोई भी मनुष्य तुमको दोष न लगाएगा। देवताओं को साक्षात दिखलाकर कहा कि वह सब देवता और मनुष्यों को मेरा कहना स्वीकार है। इस संसार में शरीर से स्पर्श होने से प्रीति नहीं रहती, अनुराग भी नहीं बढ़ता। इसलिए तुम घर में रहकर मुझमें मन लगाओ तो बहुत ही मुझको पाओगी। मेरा स्मरण, दर्शन, ध्यान, कीर्तन करने से जैसा भाव मुझमें होता है वैसा ही रहने रहने से नहीं होगा। इसलिए तुमको उचित है कि शीघ्र अपने मख भवन को जाओ। श्री सुखदेव जी बोले, इस प्रकार सब कृष्ण ने द्विज पत्नियों को समझाया और द्विजांगना यज्ञशाला में पहुंची और ब्राह्मणों ने कुछ अपराध करने को न लगाया। निर्दोष समझकर अपनी स्त्रियों के साथ आनंद पूर्वक यज्ञ समाप्त किया। जिस समय सब स्त्रियां श्री कृष्ण के पास भोजन लेकर चली, उस समय एक स्त्री ने पति ने अपनी स्त्री को आने से रोक लिया। उसका जैसा श्री कृष्ण रंग रूप स्वभाव कानों से सुनकर रखा था, उसी रूप का ध्यान कर हृदय में आलिंगन करके कर्मों के अधीन जो देह था उसको त्याग कर चैतन्य स्वरूप भगवत रूप में लय हो गई। और जो जो पकवान मिठाई या द्विज पत्नियां लाई थी, उन चार प्रकार के व्यंजनों को यमुना के निकट कुओं में कुंजों की छाया में बैठ अति प्रसन्न हो श्री कृष्ण वृंदावन विहारी अपने हाथ से भोजन कराते थे। सब सखा उन भोजन की प्रशंसा कर प्रेम से भोग लगा रहे थे। जब सखा भोजन कर चुके तो पीछे अपने आप ही भोजन कर ब्राह्मणियों की बड़ी सराहना की। इस प्रकार मनुष्य रूप धारण कर लीला करके लोगों के सदृश गोप गोपियों का आनंद देने के आप ही उनके साथ रमन करते। इस उपरांत वो ब्राह्मण अपने भोजन न देने के अपराध को स्मरण करके दुख पाते भय श्री कृष्ण और बलदेव को सामान्य मनुष्य समझने के अन्न नहीं दिया। उन पत्नियों के श्री कृष्ण भगवान में अलौकिक प्रीति देख आपने आपको भक्तिहीन समझकर अत्यंत दुखी हो बारंबार अपने आप को धिक्कार दे रहे थे। शुद्ध माता पिता से सावित्री यज्ञोपवीत हुए, यज्ञ की दीक्षा लिए। ये तीन प्रकार का जन्म है। हमको हमारी विद्या को, हमारे कर्मों को और हमारी चतुराई को बारंबार धिक्कार है। हमारे व्रत करने को धिक्कार है, हमारे अनेक शास्त्र पढ़ने के पढ़ाने के धिक्कार है, हमारे कुल को धिक्कार है, क्योंकि हम जगदीश्वर भगवान से विमुख हुए। धिक्कार है, धिक्कार है, इस हमारी हम स्वार्थ में मोहित हो रहे। अहो बड़े आश्चर्य की बात देखो, जगत गुरु श्री कृष्ण चंद्र में स्त्रियों की कैसी अलौकिक भक्ति देखो, जिस भक्ति से ग्रह रूप मृत्यु की फांसों को काट दिया। विचार तो करो, ये स्त्री जाति कैसी अशुद्ध है, न तो इनके उपवित संस्कार है, न गुरु के समीप वास है, न तप है, न जप है, न आत्मा का विचार है, न पवित्रता है, न सुकर्म है। तो भी योगेश्वर के ईश्वर पर कृष्ण भगवान में जैसा इन अबलाओं की अचल भक्ति है, हम स्नान संध्या जप तप करने वालों की भी नहीं धिक्कार है। इस प्रकार संस्कार और यज्ञ व्यवहार को इस हम कुछ भी अपने अर्थों को नहीं पहचानते, घर व्यवहार को भूले हैं, अचेत और आगे पीछे के कुछ भी सुधि नहीं। महात्मा के आनंद देने वाले कृष्ण भगवान ने गोप वचनों से सचेत किया। हाय सब मूर्ख न सचेत, ये किसी का दोष नहीं है, सब हमारे कर्मों का फल है। जितना मनोरथ मोक्षादिक सब मनोरथ अधीश्वर श्री कृष्ण भगवान अपने हमसे माया के वशीभूत पाकर जीवों में क्या प्रयोजन था। केवल माता भात का मांगना तो ईश्वर का कौतुक था। देखो त्रिभुवनी ईश्वरी लक्ष्मी ब्रह्मादिक देवता सब संस्कार को छोड़कर चरणारविंद के स्पर्श को चाहना करके अपना चंचलपना और दोष दूर करने के लिए जिनका दिन रात भजन करते, उस श्री कृष्ण का मांगना केवल हम लोगों का मोह उत्पन्न करने वाला है। देश काल अलग अलग पूर्व पुरोडाशादिक द्रव्य मंत्र ऋतिज्व अग्नि देवता यजमान धर्म यज्ञ सब श्री कृष्ण साक्षात भगवान विष्णु योगेश्वर ईश्वर के यदुकुल में आकर जन्म लिया है। हम ये बात हमने पंडित लोगों से मुख से सुनी थी, परंतु हम जानबूझकर मूर्ख अज्ञानी हो गए। ऐसे जो हम अज्ञानी लोग हैं, दीन दयालु हमारा अपराध क्षमा कीजिए। श्री कृष्ण चंद्र भगवान, हम जो आपके अपराधी ब्राह्मण है, अपने अपराध को स्मरण करके हमारे कृष्ण बलदेव के दर्शन की इच्छा हुई, परंतु कंस के भय से नहीं जा सके। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे दशम स्कंदे पूर्वार्ध भाषा टीकायां यज्ञ पत्न्या उद्धरण नाम त्रयोविंशोऽध्यायः। कृष्णार्पणमस्तु। अब अध्याय चौबीसवा। सब प्राणियों की आत्मा भगवान सर्वव्यापक, सब बातों के जानने वाले जानते हैं। इंद्र के यज्ञ का प्रबंध हो रहा था। नंदरानी ने पूछने लगे कि माताजी आज क्या है जो घर घर पकवान न मिठाई बन रही, तुम भी बड़ी धूमधाम से हो, मुझे समझा कर कहो कि ये क्या भेद है जिसमें मेरे मन का संशय मिटे। यशोदा बोली, पुत्र इस समय मुझको अवकाश नहीं है, सब वृत्तांत तुम अपने पिताजी से जाकर पूछो, वो तुम्हारा सब संदेह दूर करे देंगे। यह सुन नंद जी के पास जाकर कृष्ण बोले, हे पिता, आज क्या है जो अब ब्रज में कढ़ाई खटक रही है और अनेक अनेक प्रकार के व्यंजन बन रहे, सब ठोर ठोर कोलाहल मचा रहे, ग्वाल बाल चारों ओर भागे भागे फिरते हैं, उत्सव है, किस देवता का नाम यज्ञ है, क्या इस फल क्या है, कौन से देवता का पूजन है, क्या क्या उसमें गुण है और कौन इसका अधिकारी है, किस वस्तु से यज्ञ होता है। हे पिता, मुझे इस बात की सुनने की बड़ी अभिलाषा है। सज्जन पुरुष सब प्राणियों और स्थानों में आत्मा देखते हैं, उनके कोई कर्म छिपा नहीं है, छिपाने के योग्य भी नहीं है। साधु पुरुष अपना वीराना कुछ नहीं समझते, उनकी समदृष्टि है। मित्र उदासीन व वैरी उनका कोई बड़ा नहीं होता, उदासीन शत्रु के सदृश वर्जित है। सुहृद आत्मा के समान मानना चाहिए, उनको उसके अवश्य सम्मति साथ ले। ये प्राणी जा, जानकर भी कर्म करता है, बिना जाने भी कर्म करता है, परंतु जानकर जो करता है उसका फल तत्काल मिलता है, और बिना जाने कर्म करता है उसका किसी प्रकार सिद्ध नहीं होता। आपने जो ये यज्ञ अनुष्ठान कर रखा ये शास्त्र की रीति से किया है अथवा लोक रीति से किया है। ये रीति आप में यहाँ परंपरा से चली आ रही है, किसी नई नई बात बताती है। ये आपसे मेरा निवेदन है कि आप कृपा करके मुझे कहो। कृष्ण के गंभीर वचन सुनकर ये नंदराय जी बोले, बेटा ये वृत्तांत तुमने आज तक नहीं सुना। मेघ रूप भगवान इंद्र है। मेघ ही उनकी प्यारी मूर्ति है। वही प्राणियों के प्राण की रक्षा करने वाला है, संतोष देने वाला है, जल की वर्षा करता है। मेघों के राजा भगवान इंद्र है। उनको हम भी संसार दूसरे पुरुष की उसी मेघपति के बरसाई जल से उत्पन्न हुआ अन्न उसी में यजन करते हैं। उनके करने से देवता पितृ प्रसन्न होते हैं। अनेक प्रकार की रिद्धि सिद्धि उत्पन्न होती है। वन फूल में तृण घास उत्पन्न उसी से पशु पक्षी जीव जंतु आनंद पाते। उस यजन करने से उपरांत जो शशान्न रहा जाता है उसी को प्राप्ति के लिए अपनी जीविका करके धर्म करते हैं। धर्म अर्थ काम मोक्ष का सेवन करते। हे पुत्र, इंद्र यज्ञ की रीति हमारे यहाँ परंपरा से चली आई है, कुछ आज किसी पंडित ने नहीं नहीं बताई है। धर्म परंपरा से चला आया और मनुष्य काम लोभ भय द्रोह से उसी को छोड़ देते, उन पुरुषों का कभी कल्याण नहीं होता। सुखदेव जी बोले, हे परीक्षित, नंदराय और रुद्र रुद्र ब्रजवासियों के वचन सुनकर इंद्र के ऊपर अत्यंत क्रोध करके उनका मान घटाने के लिए श्री कृष्ण चंद्र ने अपने पिता नंदराय से कहा। भगवान बोले, कर्म से ही प्राणी जन्म लेता है और कर्म से ही देह का त्याग करता है। सुख दुख भय कल्याण कुशल ये सब कर्म के अधीन ही है। कोई कोई मत वाले ऐसा कहते हैं कि ईश्वर प्राणियों के किए हुए कर्मों का फल का देने वाला है। इससे तो यह सिद्ध हुआ कि ईश्वर कर्मों के वशीभूत है। जैसा कर्म जिसका किया वैसे फल मिला। ईश्वर अपनी ओर से कुछ नहीं करता। इस बात से यह निश्चय हुआ कि फल की सिद्धि देने वाले कर्म ही प्रधान रहा। इसलिए कर्म ही जब मुख्य ठहरा तो फिर ईश्वर क्या वस्तु है? उसे तो ऐसा समझो कि जैसे बकरी के कंठ के स्तन जब कर्म ही प्रधान ठहरा तो इंद्र से क्या प्रयोजन, जब प्राणी अप अपने कर्मों के अनुसार भोग भोगते हैं। पूर्व जन्म के संस्कार अन्य जो कर्म है उनको इंद्र भी किसी प्रकार के नहीं घटा बढ़ा सकता है। प्राणी स्वभाव के वशीभूत और स्वभाव के वर्ते है। देवता असुर मनुष्य सब स्वभाव ही वश के और कर्म की प्रवृत्ति है, स्वभाव के अधीन है, तो फिर प्रवृत्ति में ईश्वर की कुछ आवश्यकता नहीं है। यह जीव कर्म से छोटे बड़े देह को प्राप्त होता है, त्यागते है। कर्म ही शत्रु है, कर्म ही मित्र है, कर्म ही गुरु है, कर्म ही ईश्वर है। इसलिए स्वभाव से स्थित होकर अपने कर्मों का अनुष्ठान करे, यही मुख्य है। यद्यपि देवताओं के नाम से यज्ञ व्रत पूजन हवन किया, सब उसके करने को ही नाम कर्म है। यद्यपि तुमको ये संदेह हो कि बिना देवता के हमारा कार्य सिद्ध नहीं होता, देवता ही हमारा कार्य करते हैं, तो भी देवता कर्म के अधीन ठहरा है। देखो, तुम किसी देवता का नाम लेकर अग्नि पर दूध का पात्र रखो, वो दूध ओट जाएगा, और देवता का नाम नहीं लो तो भी ओट जाएगा, परंतु बिना अग्नि पर धरे किसी प्रकार की नहीं ओट सकता। तो मुख्य कर्म ही ठहरा है, क्योंकि बिना कर्म कुछ भी नहीं है। अनायास पूर्वक कर्म की पूजा करे और जिस पुरुष का निर्वाह हो वही उसको देवता है। जो पुरुष एक पदार्थ सेवन करके दूसरे का पदार्थ का सेवन करते हैं, वो पुरुष कभी कल्याण को नहीं पाते। जैसे व्यभिचारणी स्त्री पर पुरुष का सेवन करके कल्याण को नहीं पाती। हे पिता, चारों वर्णों को चाहिए कि आप अपने धर्म पर आरूढ़ रहे, ब्राह्मणों को चाहिए वेद पढ़े, वो उसी से अपनी आजीविका करे, क्षत्रियों को चाहिए पृथ्वी की रक्षा करे, व्यापार आदि से अपना उदर भरण पोषण शूद्रों को चाहिए ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य की सेवा करे, अपना उदर पूर्ण करे। खेती, वाणिज्य, गोरक्ष, व्याज लेना ये चार प्रकार की वैश्य की जीविका है। हे पिता, जैसे कभी मत समझना कि हमारे गायों की वृद्धि आजीविका इंद्र के अधीन है, क्योंकि सत्वगुण, रजगुण, तमगुण इन्हीं तीन गुणों के है विश्व का पालन उत्पत्ति नाश है। इस रजोगुण से स्त्री पुरुष मिल की त्रिविध जगत उत्पन्न होता है। रजोगुण की प्रेरणा से मेघ सर्वत्र स्थानों पर जल वर्षाते हैं, उसी जल से ब्रज का जीवन होता है। इंद्र इससे क्या कर सकता है? हमारे तो पूर्व देश, नगर, ग्राम, वर कुछ भी नहीं है। हेतात केवल वन ही हमारा घर है। सदा वन और पर्वतों में हमारा वास है। इसलिए गो ब्राह्मणों की सेवा करना उचित है और पर्वतों का पूजन करना चाहिए, जिसमें हमारी गायों का और हमारा पालन पोषण हो। सो हमारे समीप सब पर्वतों से श्रेष्ठ गोवर्धन पर्वत है, उसी का यज्ञ आरंभ करो। जो इंद्र के यज्ञ के लिए सामग्री इकट्ठी की, उसी सामग्री को गोवर्धन के यज्ञ का प्रारंभ करो। खीरस आदि लेकर दाल तक अनेक प्रकार के व्यंजन बनाओ। गेहूं की पूरी, कचौड़ी, उड़द, मूंग की दाल, कड़ी, पकौड़ी, रायता, चुनौरी, शाक, बासमती चावल का भात, दूध, दही, रबड़ी, मलाई, सब गायों का दूध इकट्ठा करो। वेद के पढ़ने वाले ब्राह्मणों को बुलाकर हवन की सामग्री मंगवाकर अग्नि में होम कराओ और उन ब्राह्मणों की भांति भांति के अन्न गोदान दक्षिणा दो और अलंकार पहनाओ और दीन भिखारी कुत्ते चांडाल से आदि लेकर पतित तक को यथा योग्य भोजन कराओ। गायों को घास दो, गोवर्धन पर्वत को बलिदान दो, अच्छे अच्छे वस्त्र आभूषण पहन चंदन का तिलक लगाए, नए नए वस्त्र धारण करके श्रृंगार बनाओ। गो ब्राह्मण अग्नि पर्वत की प्रदक्षिणा करो। हे पिता, जो इस मत आगे आपकी इच्छा हो सो कीजिए। ये गो ब्राह्मण और गोवर्धन पर्वत का यज्ञ मुझको ही अत्यंत प्रिय है। सुखदेव जी बोले, राजन, इंद्र का गर्व दूर करने के लिए कालरूप भगवान वचन सुनकर नंदादि गोपों ने और सब ब्रजवासियों ने परस्पर कहा कि तुम मेरे पुत्र वचन किसी प्रकार को नहीं फेर सकता, ना कोई फेर सके। जो बात मुझको अच्छी लगे वो हम सब उसी में प्रसन्न है। इस बात को सुनकर बड़े बड़े जो रुद्ध गोप थे कहने लगे कि कृष्ण सत्य कहते, हमारा इंद्र से क्या प्रयोजन है? हमको तो नदी पहाड़ वन सदा बने रहे। राजन, जैसे जैसे मधुसूदन भगवान श्री कृष्ण चंद्र ने कहा कि उसी प्रकार सब ब्रजवासी प्रातःकाली उठ अपनी पूजन की सामग्री थाली परतों में घर घर अच्छे अच्छे वेद पाठी ब्राह्मणों को बुलवाया। गायों के आगे।
स्वस्ति वाचन कराया। नंद राय जी भी गायों का हरी दूध डलवाया। पर्वत के चारों ओर अगर चंदन, कपूर, केस, कस्तूरी जल में मिलाए गिरिराज पर छिड़कवाया। गिरिराज गोवर्धन की परिक्रमा कराते हुए फिर धूप दीप नैवेद्य चंदन अक्षत पान सुपारी गिरिराज के आगे धरती आरती कर मिष्टान्न के ढेर के ढेर लगाते चले गए। इतनी मिठाई चढ़ी संपूर्ण पर्वत ढक गया। दूध दही धृत इतना चढ़ाई कि नदी के बहने लगी। जहाँ तहाँ अनेक रंग के थान के थान तान दिए। उस समय गिरिराज ऐसे शोभायमान जान पड़ते थे, मानो भगवान विराट श्री कृष्ण चंद्र ने मिलने को आए। उस समय अद्भुत शोभा को देखकर ब्रजवासी प्रसंग हो होकर गिरिराज की प्रदक्षिणा देने लगे। उस समय सुंदर गोपों की स्त्रियाँ कोमलांगी जिसके पाँव नहीं चला जाता, वो गाड़ियाँ रथों में विराजमान थी और बड़े बड़े चलने वाले बैल उन रथ और गाड़ियों में जूत रहे थे। वो श्री कृष्ण चंद्र के चरित्र गाती चली और जहाँ कहीं मार्ग में ब्राह्मण मिल जाते उनको दक्षिणा देकर आशीर्वाद लेती। वहाँ ब्रजवासियों की प्रतीत करने के लिए श्री कृष्ण नया कौतुक एक और अपना दूसरा रूप प्रकट किया। मैं हूँ गोवर्धन पर्वत अतिशय बृहद शरीर, बड़ी लंबी लंबी भुजाएं, बड़ा चौड़ा लंबा मुख, अखंड प्रकाश, महास्थूल जंगा और जानू शैल के शिखर के समान शीश रत्न जड़ित मुकुट धरे आभूषण पहने, कंठ में वनमाला पीताम्बर धारण के गिरिराज के कंदरा में निकल कर बोले। फिर सब गोप गोपी भोजन के थाल पराठे उठा उठा गिरिजा को गिरिराज को पकड़ा पक, पकड़ाते जाते और वो प्रसन्न हो खाते हैं और प्रत्येक भोजन की प्रशंसा करते भी। निदान जो कुछ पकवान मिठाई नंदादिक ब्रजवासी ले गए उस सबको निर्वार प्रसाद मात्र छोड़ दिया। तब श्री कृष्ण चंद्र ने सबसे पुकार कर कहने लगे कि हे पिता भातृगण, देखो गिरिराज ने आज कैसा प्रत्यक्ष रूप से दर्शन दिया, तुम्हारे ऊपर अनुग्रह किया। देखा आपने गिरिराज कौतुक, कभी इंद्र ने भी इस प्रकार प्रकट होकर दर्शन दिया, आपने हाथ से इस हाथ से इस प्रकार भोजन किया था। ये गोवर्धन नाथ अपने पूजने वालों पर सदा ये दया दृष्टि रखते हैं और जो कोई वनवासी इनका तिरस्कार करने वाले उनको सिंह सर्पाधिक रूप से कालकोर कर लेते। इसलिए अपने और गायों को मंगलार्थ इनके बारंबार नमस्कार और दंडवत करो। इस प्रकार संपूर्ण गोप वसुदेव भगवान की आज्ञा से भले प्रकार यज्ञ करके श्री कृष्ण चंद्र को संग लेके गोवर्धन से ब्रज को आ गए। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे दशम स्कंदे पूर्वार्ध भाषा टीकायां चतुर्विंशो अध्यायः। कृष्णार्पणमस्तु। अध्याय पच्चीसवा। सुखदेव जी महाराज कहते हैं कि हे राजन, उसी समय प्रलय कालों के मुख्य सावर्तक नाम गणों को बुलाकर आज्ञा दी कि मैं इंद्र हूँ। ऐसे अभिमानी इंद्र के महाक्रोध करके अत्यंत कठोर वचन कहा। अहो, बड़े आश्चर्य की बात है, वन में रहने वाला गंवार गाय को चराने वाले जाति के ग्वालियों के लक्ष्मी का कैसा मद हुआ, जिन्होंने मनुष्य कृष्ण का आश्रय लेकर मैं सुराधीश इंद्र हूँ, मेरा अपराध किया है। कुछ आगा पीछा न विचार सत्य मूर्ख कई ज्ञान सिखाने वाला ज्ञानी हो सकता है, जो दृढ़ नाम करके नौका के सदृश ये कर्ममय यज्ञ है और अपने आत्मा का कल्याण होता है। उस आत्मविद्या को छोड़कर हट की नींव पर बैठकर संसार समुद्र को पार होना सहज ही चाहता है। वो वाचाल मूर्ख अज्ञानी किसी की बात को नहीं मानता और अपने आप को बड़ा पंडित और ज्ञानी जानता है। उच्च नीच को कुछ नहीं पहचानता। ऐसे छोटी अवस्था वाले मूर्ख मनुष्य श्री कृष्ण का आश्रय ले उन गंवार ग्वालियों के सब संसार में मेरी अवज्ञा किए। लक्ष्मी के मद में मत वाले गोप कृष्ण के सिखाने से, बुझाने से हम इन गंवारों को कुछ न समझा और हमारा तिरस्कार करके यज्ञ भाग पर्वत को दिया। उन नाचने वाले कृष्ण का भरोसा करके अपने प्राणों का कुशल चाहो तो तुम सब गर्व का और गायों का नाश करो और ठोर वर, वर्ष वर्षने का कुछ काम नहीं है। केवल चौरासी कोस ब्रज पर ही ऐसी वर्षा करो कि गोवर्धन पहाड़ का खोज मात्र भी न रहे और गाय बछड़ों को ऐसा विनाश करना कि उनका कोई नाम लेने वाला और पानी देना भी न रहे। लाख वे हाय हाय करे, परंतु तुम कुछ दया चित्त में मत लाना, क्योंकि जैसा उन्होंने किया उस अपनी करनी का फल तो भोगे। तुम किसी प्रकार का संदेह मत करना, मैं तुम्हारे पीछे पीछे ऐरावत हाथी पर चढ़ देवताओं की सेना समेत सब प्रलय करने वाले मेघों को और उन पचास मरुदगण पर्व पवनों को भी साथ लाऊँगा। ब्रज तो क्या वहाँ की भूमि तक वहाँ बहा दूँगा, फिर देखूँ जगत में किसका सामर्थ्य है जो ब्रजवासियों की रक्षा करे। सुखदेव जी कहते कि राजन, मेघ ने इस प्रकार इंद्र की आज्ञा पाए मुक्त बंद नंद राय के गोकुल पर बल से बड़ी वर्षा करने लगे। चारों ओर से घट घिर गए और बिजली चमकने लगी। बादलों को गरजने का गंभीर शब्द होने लगा। तीव्र मरुदगणों ने मेघों को चलायमान कर ओलों की झड़ी लगा दी। मुशल धारा वर्षा होने लगी। वर्षा की धारा हाथी के सुंड के समान मोटी बादलों में अखंड गिरती रही, जिससे समस्त ब्रजमंडल जल में डूब गया। चारों ओर से बादलों को समूह के समूह उमड़ते चले आते। ऊंच नीच गाढ़ गढ़ोल पृथ्वी कहीं नहीं दिखाई देती। बड़े वेग से वर्षा के और महाप्रचंड पवन से पशु पक्षी सब थर थर कांपने लगे। गोप गोपियाँ जाड़े के मारे अत्यंत दुखी हो गई। हाय हाय करते हुए थर थर कांपने लगे। श्री गोविंद कृष्ण के शरण में आ गए। मुसलधार जल वर्षा तो उनसे पीड़ित होकर गाय अपना सिर नीचे पिए, बछड़ों के नीचे लिए थर थर कांपती थी। गोपियाँ गिरती पड़ती भगवान कृष्णचंद्र के निकट जाकर बोली, कृष्ण कृष्ण, हे महाभाग, हे सामर्थ्यवान, हे भक्त हितकारी, हे गोकुलनाथ, इस महाक्रोधी इंद्र से हम गोकुल की और हमारी रक्षा करो। जब बड़ी शिलाएँ ओले की आकाश से गिरने लगी, उनसे बेशुद्ध और व्याकुल गोकुलवासियों के देखा, तब सबने दुख दूर करने वाले कृष्णचंद्र भगवान ने जाना कि सब कौतुक इसी महाक्रोधी इंद्र का है। बिना वर्षा ऋतु की ये माँ भयानक शिलाओं की वर्षा हो रही और महाप्रलय का प्रलय किसी प्रचंड पवन चल रही, केवल इसका ही कारण है। मैंने जो इसके यज्ञ को भंग किया और इसकी पूजा ब्रज में उठा दी, उसे से इंद्र हमारे विनाश के लिए मुसलधार पानी वर्षा कर रहा है। इस प्रकार अब मैं अपने सामर्थ्य से इस महाघोर वर्ष का उपाय करूँगा और उस अज्ञानी लोकपाल अभिमानी इंद्रादिक देवताओं को जो लक्ष्मी का मद हो गया, उस मद को हारूँगा। मेरी भक्ति अथवा सत्वगुण और देवताओं के हृदय में व्याप रहे और मैं ही उनका ईश्वर हूँ, इसलिए उन देवताओं को अपने पराक्रम और बल का गर्व किसी प्रकार का होना नहीं चाहिए, क्योंकि अभिमान से भक्ति और प्रेम का, इसलिए जब तक उन अभिमानियों का मान खंडन न होगा तब तक वो मेरा मान न करेंगे और मेरा मान किए बिना उनका कल्याण कहा। इसके वो उपाय करो जो मेरी शरण आवे, क्योंकि मेरा नाम गोकुलनाथ है। मैं जब भी गोकुल का नाथ होकर गोकुल की रक्षा न करूँगा तो और कौन रक्षा करेगा? क्योंकि सब गोकुलवासी मुझको ही अपना प्राण आधार समझते हैं, मुझको ही अपना तन मन धन जानते हैं, ये सब मेरे ही दर्शन की अभिलाषा करते हैं, मेरे समान ही दूसरों को नहीं मानते। ये नटवर रूप घर लीला मात्र एक हाथ से गोवर्धन पर्वत को उखाड़ बाए करनी कर अंगुली पर धर ऊपर को उठाकर ब्रजमंडल पर छत्र के समान तान दिया, जैसे बालक छत्र को उखाड़ कर ऊपर को उठा लेता है। ये वह छत्रक है जिसके बालक सांप की छतरी कहते हैं। उस जब भगवान पर्वत को उठा लिया तब पीछे गोप से कहा कि भैया, हे पिता, हे ब्रजवासी, अब अपनी गाय बछड़े बाल बचे संगे सुख से इस पर्वत के नीचे आ जाओ। ब्रजवासी अपने अपने मन में ये मत समझना कि कृष्ण के हाथ में से गिरी गिरी जाएगा, ये सब बाबा नंद का प्रभाव है, इससे मेरा कुछ पराक्रम नहीं है, यहाँ पवन पानी कुछ खटका नहीं है। अपने मन में पूर्ण विश्वास करके गिरी की छाया में चले आओ। मैंने उन लोगों की रक्षा करने के लिए गोवर्धन को हाथ पर लिया। जब तक बहुत वर्षा हो तब तक इसके नीचे सुख से वास करो। जिन लोगों के कृष्ण के बलवीर्य पर पूरा भरोसा था, उन्होंने गाय बछड़े गाड़े पूर्ण हिताधिक जिसको पाया उसको अपने संग ले। नंद उपनंद आनंद पूर्वक पर्वत के नीचे गडले में घुस गए। उस समय सब कृष्ण के मुख की ओर देखकर निहार रहे थे। न किसी को भूख न प्यास। उस दिन ब्रजवासी भूख प्यास तथा चकोर के नाई कृष्ण चंद्र को चंद्रमुख से ही देखते रहे। श्याम सुंदरी सात दिन तक पर्वत को धारण किए, एक ही ठोर जहाँ के तहां खड़े रहे। एक तिल भर भी चरणों को नहीं सरकाया और मेघ उसी प्रकार मुसलधारा जल बरसता रहा। ओले पड़ते रहे, चपला चमकती रही, परंतु ब्रज का कुछ नाश नहीं हुआ। ये बात सुन इंद्र चकित हो गया। कृष्ण के योग बल का प्रभाव देख अपने मन में बड़ा आश्चर्य मानने लगा और अपनी प्रतिज्ञा की अवाज्ञा देख अत्यंत व्याकुल हुआ। सब अज्ञान अभिमानी धूल के मिल गया, मेघों को बरजने लगा और अब तुम्हारा बल ये नाम ही नहीं चलेगा। अब आकाश से बादल छिन्न भिन्न हो गए, सूर्य नारायण उदय हुए, भयानक वर्षा पवन चलने से बंद हो गई। गोवर्धनधारी कृष्ण मुरारी ने गोपों से कहा, हे गोपो, स्त्री बालक, गाय बछड़ों को लेकर तुम इस पर्वत से नीचे से बाहर निकलो, डरो मत। अब पवन वर्षा थम गई, नदियाँ जल भी उतर गया। तब बांके बिहारी की मधुरानी सुन सब गोप अपनी, अपने बाल बच्चे और गायों के समूह को लेकर गाड़ियों में सब वस्तु धर धर स्त्री बालक वृद्ध सब सहज में निकले। सर्व सामर्थ्यमान भगवान श्री कृष्ण चंद्र सब ब्रजवासियों के सन्मुख पर्वत को जहाँ का तहां रख दिया। प्रेम को प्रफुल्लित वो सब ब्रजवासी परस्पर आकर यथायोग्य मिलने लगे। स्नेह भरी गोपी आनंद पूर्वक दही अक्षत जलन जल से पूजन मांगलिक आशीर्वाद देने लगे। यशोदा रोहिणी नंदराय बलि बलियों में बलवान बलदेव जी महाराज श्री कृष्ण चंद्र को हृदय से लगाकर स्नेह से मग्न होकर बारंबार आशीर्वाद देते रहे। इतनी कथा कहे सुखदेव जी बोले कि राजन परीक्षित, अंतरिक्ष में देवताओं के समूह साध्यगण सिद्ध गंधर्व चानर संतुष्ट सब स्तुति पढ़ रहे थे, फूलों की वर्षा करने लगे। हे राजन, स्वर्ग के देवता शंख और दुंदुभी बजाने लगे, तंबूरा आदि गंधर्वपति मुकुंद भगवान के गुणानुवाद गाने लगे। फिर नंद उपनंद बलराम सहित मनोहर प्यारे मित्रों को संग ब्रज में आए और गोपी परमानंद देने वाले वनमाली श्री कृष्ण की मनोहर लीला गाती चली जाती। इस प्रकार आनंद सहित सब आप अपने गाने लगे। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे दशम स्कंदे पूर्वार्ध भाषा टीकायां गोकुल रक्षा निरूपणम नामं पंचविंशोऽध्यायः। कृष्णार्पणमस्तु।